भाई इस वीडियो में हम पढ़ेंगे recursion के बारे में। भाई फॉर्मल डेफिनेशन कहती है कि recursion का मतलब यह है कि हम किसी प्रॉब्लम को कुछ इस तरह से सॉल्व करते हैं कि हम भाई उस बड़ी प्रॉब्लम को छोटी प्रॉब्लम में डिवाइड कर देते हैं और उस बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन छोटी प्रॉब्लम पे डिपेंड करता है। जैसे हमें पता है फैक्टोरियल क्या होता है, सिक्स फैक्टोरियल क्या होगा, six into five into four into three into two into one. Five factorial क्या होगा, five into four into three into two into one. तो बेसिकली क्या कर रहे हैं हम, सिक्स फैक्टोरियल क्या है, सिक्स इंटू फाइव फैक्टोरियल, तो मैं इसको लिख सकता हूँ सिक्स इंटू फाइव फैक्टोरियल। तो कहने का मतलब है कि बड़ी प्रॉब्लम जो कि है सिक्स फैक्टोरियल वो डिपेंड कर रही है सॉल्यूशन ऑफ छोटी प्रॉब्लम जो कि है फाइव फैक्टोरियल। तो इसी को बोलते हैं recursion. तो अगर मैं कोड लिखता हूं फैक्टोरियल का, तो मान लेते हैं मेरे को किसी इंटीजर n का फैक्टोरियल निकालना है, तो मैं कैसे लिखूंगा? तो recursion का क्वेश्चन हम जब सॉल्व करेंगे तो हम ध्यान में रखेंगे कि एक बेस कंडीशन हमेशा होगी, बेस कंडीशन हमेशा होगी। तो बेसिकली क्या कर रहे हैं हम, फैक्टोरियल क्या कर रहे हैं, बड़ी प्रॉब्लम डिपेंड करती है छोटी प्रॉब्लम पे, यानी कि हमें रिटर्न कराना है क्या, जैसे हमें सिक्स फैक्टोरियल निकालना है तो हमें रिटर्न कर, रिटर्न कराना, मान लीजिए एन क्या है सिक्स, तो मुझे रिटर्न कराना है सिक्स इंटू यानी कि एन इंटू फाइव फैक्टोरियल यानी कि एन माइनस वन फैक्टोरियल यानी कि फैक्टोरियल एन माइनस वन, तो ये रिटर्न कराना है। अगर मैं इसी प्रोग्राम को मैं चला दूंगा तो इनफाइनाइटली चलता रहेगा। तो इसीलिए हमें पता होना चाहिए कि हमें रोकना कब है प्रोग्राम को। तो मैं रोकूंगा कब, if n is equal to one return one. तो जैसे ही वन आएगा तो रिटर्न कर जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं recursion दिखने में कैसा लगता है। तो बात कर रहे हैं हम फैक्टोरियल की, और मान लेता हूं मैं मेरे पास n है फाइव, इनिशियली क्या है n is equal to five है। तो भाई n is equal to five के लिए मैं फैक्टोरियल फंक्शन चलाने जा रहा हूं, ड्राई रन करने जा रहे हैं, कैसे कैसे कॉल होगा हम ये देखें। तो सबसे पहले factorial five n is equal to five होगा। यहाँ पर देखा n is equal to zero है, नहीं है तो रिटर्न वन नहीं किया, ठीक है। तो ये चलेगा n इंटू यानी कि five into factorial four, factorial four, ठीक है भाई। और फैक्टोरियल फोर है तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे फैक्टोरियल फोर, ठीक है। अच्छा तो मैं यहीं लिख देता हूँ फाइव इंटू फैक्टोरियल फोर, ठीक है भाई। ये क्या होगा फैक्टोरियल फोर, ये चेक किया जीरो है नहीं है, तो इसने क्या किया फिर फोर इंटू एन इंटू, यानी कि क्या ये फंक्शन अब n is equal to four के लिए चलेगा, ठीक है ना। अब ये भूल जाओ, अब ये चल रहा है इस समय सिर्फ ये वाला, ठीक है। तो फोर इंटू फैक्टोरियल थ्री, ठीक है भाई। अब फैक्टोरियल थ्री कॉल होगा, यानी कि ये कॉल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे n is equal to three, अब ये सब भूल जाओ, अब सिर्फ इस समय ये चल रहा है फैक्टोरियल थ्री, ठीक है। तो एन जीरो है नहीं है, अच्छा तो एन क्या है यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे टू है, ठीक है, बहुत बढ़िया। फैक्टोरियल टू है तो ये वाला कॉल होगा, ठीक है, टू लिख दिया मैंने यहाँ पे, एक नई फंक्शन कॉल। अब ये सब भूल जाओ, सिर्फ ये चल रहा है, ठीक है। तो एन ये तो चलेगा नहीं, रिटर्न होगा नहीं, ज़ीरो नहीं है, तो n is equal to two और यहाँ पे क्या आएगा वन, ठीक है, बहुत बेहतरीन। अब n is equal to one आएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये तो नहीं चलेगा, ज़ीरो नहीं है, तो यहाँ क्या आएगा वन और यहाँ पे क्या आएगा ज़ीरो। अब फैक्टोरियल ज़ीरो चलेगा, यानी कि n is equal to zero होगा, ठीक है। ये यहाँ पे कॉल हो रहा होगा, ज़ीरो है तो रिटर्न वन करा दो, रिटर्न वन करा दो, बहुत ही बढ़िया। अब देखते हैं अब क्या होगा। तो देख रहे हो ये वाला फंक्शन वेट कर रहा है, ये वाला फंक्शन वेट कर रहा है फैक्टोरियल फोर के लिए, ये फैक्ट वेट कर रहा है फैक्टोरियल थ्री के लिए, ये वेट कर रहा है टू के लिए, वन के लिए, जीरो के लिए, यानी कि सब एक दूसरे के लिए वेट कर रहे हैं। अच्छा, तो जैसे ही लास्ट वाला, यानी कि इसलिए लगाते हैं हम ये बेस केस, बेस केस जो है वो recursion तोड़ देता है, ठीक है। अब क्या करेगा ये रिटर्न वन करा देगा, यानी कि वन इंटू वन, ठीक है। तो ये जो रिटर्न कराएगा वैल्यू क्या आएगा, फैक्टोरियल वन, फैक्टोरियल वन क्या है, ये वाली वैल्यू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन आ जाएगी इसकी टोटल वैल्यू, यहाँ पे वन लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो टू इंटू वन क्या जाएगा टू, यानी कि फैक्टोरियल टू क्या रिटर्न करेगा, टू रिटर्न करेगा, यानी कि ये क्या आएगा टू आ जाएगा यहाँ पे। ये क्या है थ्री इंटू टू, अब थ्री इंटू टू क्या रिटर्न करेगा, थ्री इंटू टू सिक्स करेगा। अच्छा, तो फैक्टोरियल थ्री का आंसर क्या आएगा, सिक्स आएगा, यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब four into six four twenty four, twenty four आ जाएगा यहाँ पे, तो फैक्टोरियल फोर का आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा, तो ट्वेंटी फोर इंटू फाइव अपना आ जाएगा, आ जाएगा एक सौ बीस। तो देख रहे हो लास्ट कॉल से उससे पहले वाली कॉल चली, फिर इससे पहले वाली कॉल चली, फिर इससे पहले वाली, फिर इससे पहले वाली, फिर फैक्टोरियल फाइव चल गया। तो यानी कि हर फंक्शन अपनी एक सेपरेट कॉपी के लिए वेट कर रहा है। फाइव जो है फैक्टोरियल फाइव, फैक्टोरियल फोर के लिए कॉपी वेट कर रहा है, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन एंड then फिर ज़ीरो। तो भाई ऐसे चलता है हमारा recursion. बात करें टाइम कम्प्लेक्सिटी, टाइम कम्प्लेक्सिटी क्या है इसकी? भाई टाइम कम्प्लेक्सिटी सिंपल से दिख रहा है, बिग ऑफ एन है, ठीक है। अच्छा, और स्पेस कम्प्लेक्सिटी क्या है? अब देखिए कोई एक्स्ट्रा स्पेस तो मैं नहीं ले रहा हूँ, कोई एरे नहीं ली है, कुछ भी नहीं लिया है, लेकिन क्या हो रहा है, इतनी सारी फंक्शंस हैं जो वेट कर रहे हैं, वो कहाँ स्टोर होते हैं, वो स्टैक पे स्टोर होते हैं। तो उसका साइज कितना हुआ, जितनी बार फंक्शन कॉल हो रहा है, कितनी बार हो रहा है, एन बार हो रहा है, तो स्पेस कम्प्लेक्सिटी भी क्या होगी, बिग ऑफ एन, और टाइम कम्प्लेक्सिटी भी बिग ऑफ एन। तो आप ये बोल सकते हो कि अगर मैं इटरेटिव अप्रोच लूँगा इस केस में तो टाइम कम्प्लेक्सिटी तो बिग ऑफ एन होगी, लेकिन space complexity big of one होगी। लेकिन recursion के केस में मेमोरी हम ज़्यादा ले रहे हैं, कोई ऑक्सिलरी स्पेस तो नहीं ले रहे हैं, लेकिन recursion स्टैक के लिए स्पेस हमारा जा रहा है। तो अगर मैं इस केस में देखूँ भाई तो इटरेटिव अप्रोच बेटर है क्योंकि स्पेस नहीं ले रहा है। लेकिन होता क्या है, किसी किसी प्रॉब्लम्स में recursion बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है, और कभी-कभी तो इटरेटिव में हम टाइम कम्प्लेक्सिटी ऑप्टिमाइज नहीं कर पाते, लेकिन recursion में टाइम कम्प्लेक्सिटी ऑप्टिमाइज हो जाती है।
बाद में देखेंगे कैसे एग्जाम्पल्स हैं, किन एग्जाम्पल्स में recursion बेटर होता है। तो भाई कहानी का सार यही है कि recursion में फ़ंक्शन अपने आप को कॉल करता है और जब भी कॉल करता है तो हम भूल जाते हैं कि पहला फ़ंक्शन भी कुछ था थोड़ी देर के लिए। फिर एक नया पिक्चर बन जाती है, एक नई फ़ोटो बन जाती है नए एन के लिए, नई फ़ंक्शन कॉल, ठीक है। फिर एक नई फ़ोटो, हर फ़ंक्शन के लिए एक नई फ़ोटो बन जाती है और उसमें एन डिफरेंट होता है बेसिकली। तो ये था भाई हमारा recursion. अब recursion दो तरह के होते हैं। अब भाई ये दो तरह के recursion कौन से होते हैं? एक होता है टेल recursion, एक होता है नॉन टेल recursion. इनको समझने के लिए हम दो प्रोग्राम करते हैं। पहला प्रोग्राम है हमारा कि मुझे प्रिंट करना है वन टू एन नंबर्स। दूसरा प्रोग्राम है हमें प्रिंट करना है नंबर्स एन टू वन, दोनों recursion से करना है। तो भाई पहला फ़ंक्शन है print 1 to एन। मैं इसमें कर रहा हूँ वन से लेकर एन तक प्रिंट, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए जैसे, जैसे मेरे पास n is equal to four है तो फोर थ्री टू वन ऐसे फ़ंक्शंस को कॉल करेंगे एक दूसरे को। तो सबसे पहले मेरे को सबसे पहले मेरे को वन प्रिंट कराना है, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर। तो भाई इन दोनों फ़ंक्शंस को देखते हैं, ड्राई रन करके देखते हैं भाई हो क्या रहा है, कैसे चल रहे हैं क्वेश्चन। पहले देखते हैं print 1 to एन। मान लेते हैं एन इज इक्वल टू हमारा है फोर, ठीक है भाई, तो एन इज इक्वल टू फोर आया मेरे पास। चेक किया एन इक्वल वन है, नहीं है, तो यहाँ पे एन माइनस वन यानी कि एन ये थ्री के लिए कॉल हो रहा है, प्रिंट नहीं हुआ कुछ, डायरेक्टली कॉल हो गया। ये आया थ्री, चेक किया एन इक्वल वन नहीं है, डायरेक्टली टू के लिए कॉल हो रहा है, बहुत बढ़िया। फिर टू के लिए कॉल हुआ, प्रिंट नहीं हुआ क्योंकि वन नहीं है, फिर डायरेक्टली वन के लिए कॉल आया, कुछ प्रिंट नहीं हुआ। अच्छा, तो ये वेट करेगा इसके लिए जो कि है यहाँ पे वन, तो एन इक्वल टू वन है, तो देखो इसकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्यों नहीं पड़ेगी बताता हूँ अभी। जैसे ही वन आया रिटर्न कर गया, प्रिंट हो गया वन, तो भाई ये यहाँ मैं कंसोल लिख रहा हूँ जहाँ पे हम नंबर प्रिंट कर रहे हैं, वन वन प्रिंट हो गया, ठीक है, रिटर्न हो गया, यानी कि जो print 1 to एन यानी कि वन वाली कॉल जो है, वन वाली फोटो जो है वो खत्म हो गई है, टर्मिनेट हो गई है। अच्छा, रिटर्न हो गया। अब जैसे ही रिटर्न हुआ तो ये कहाँ जाएगा, जैसे ही रिटर्न हुआ तो ये कहाँ जाएगा, ये जाएगा पिछली कॉल पे जो कि यहाँ पर है, ठीक है, यानी कि ये वाला स्टेटमेंट खत्म हो गया है। तो क्या प्रिंट होगा, तो यहाँ पे एन प्रिंट होगा, यहाँ पे इस वाली फोटो में एन क्या है, टू है, तो टू प्रिंट हुआ। अच्छा, तो ये वाला फंक्शन जो है वो टर्मिनेट हो जाएगा क्योंकि सारे स्टेटमेंट खत्म हो गए हैं। अच्छा, फिर क्या होगा, फिर यहाँ पे जाएगा हमारा print 1 to एन समाप्त हो गया है, तो यानी कि अगली लाइन पाएँगे, यानी कि फिर से एन प्रिंट करेंगे, तो क्या है एन यहाँ पे थ्री है, ठीक है। तो भाई ये print one to N three वाली फोटो खत्म हो गई है, यानी कि ये वाले जो स्टेटमेंट है ये खत्म हो गया है। फिर से यहाँ पे आएँगे, यहाँ पे क्या प्रिंट करेंगे, एन प्रिंट करेंगे। इस वाली फोटो में एन की वैल्यू क्या है, चार है, वन टू थ्री फोर, तो print 1 to एन समाप्त हो गया है, ठीक है ना। अब, अब हम प्रिंट करेंगे N to one N to one में सिर्फ एक चेंज करना है हमें। इस वाले स्टेटमेंट को अगर मैं पहले लिख दूं तो भाई ये four three two one print होंगे, सिंपल सी बात है। हर फंक्शन की कॉल से पहले, हर फंक्शन की कॉल से पहले अब मैं प्रिंट करा दूंगा उस नंबर को, तो ऑब्वियस सी बात है कि four three two one print होंगे। तो ऐसे करते हैं हम recursion के क्वेश्चन। अब recursion दो तरह के होते हैं, मैंने बताया था, एक ये recursion है, एक ही recursion है। जिस recursion में आखिरी स्टेटमेंट जो होता है, आखिरी स्टेटमेंट जो होता है वो रिकर्सिव होता है, उसे हम बोलते हैं टेल recursion. अच्छा, यानी कि प्रिंट एन टू वन में आखिरी स्टेटमेंट जो है वो क्या है, रिकर्सिव है, तो हम बोलेंगे भाई रिकर्सिव, ये है टेल रिकर्सिव, ठीक है। अब इस वाले फंक्शन में print 1 to n में लास्ट स्टेटमेंट जो है वो print 1 to n नहीं है, यानी कि प्रिंट यानी कि रिकर्सिव नहीं है, तो हम इसको बोलेंगे नॉन टेल recursion. तो भाई दो तरह के होंगे recursion. अब दो तरह के हैं तो लेकिन इस इंफॉर्मेशन का करे क्या है कि भाई दो तरह के हैं, क्यों कर रहे हैं। अब होता क्या है, कंपाइलर्स जो करते हैं, जैसे सी प्लस प्लस के कंपाइलर, सी के कंपाइलर जो करते, क्या करते हैं, वो क्या करते हैं कि अगर फंक्शन मेरा टेल रिकर्सिव है, थोड़ा ऑप्टिमाइज कर देते हैं। अब मुझे पता है कि recursion में क्या होता है, recursion में स्टैक मेमोरी आती है, तो ये इतना ऑप्टिमाइज नहीं होता है। लेकिन अगर मैं उस रिकर्सिव को इटरेटिव अप्रोच में ले आऊं तो थोड़ा ऑप्टिमाइज हो जाएगा वो, क्योंकि स्टैक वाली मेमोरी अब नहीं लेगा। तो होता क्या है, जावा में ये चीज़ नहीं होती है, लेकिन सी, सी प्लस प्लस में क्या करता है ये, इस फंक्शन को कॉल नहीं करेगा वो, और क्या करेगा, और गो टू स्टेटमेंट का यूज कर लेगा। अगर मैं इस वाले स्टेटमेंट को कमेंट आउट कर देता हूं और n is equal to n minus one कर देता हूं, और फिर क्या कर दूं, फिर मैं यहां पे कह दूं गो टू स्टार्ट, ठीक है, और यहां पे मैं स्टार्ट डिफाइन कर देता हूं, स्टार्ट, ठीक है। तो ये क्या करेगा, सेम प्रोग्राम है, ये सेम प्रोग्राम है, लेकिन हम recursion की बजाय गो टू स्टेटमेंट का यूज कर रहे हैं। तो भाई हुआ क्या इसमें, n is equal to n minus one हो जाएगा, ठीक है, फिर वो वापस से ऊपर जाएगा, सेम कहानी चलेगी अपनी, कोई नई बात नहीं है, बस हमने क्या किया, recursion को तोड़ दिया और गो टू का इस्तेमाल कर लिया है। अब होता क्या है, ये जावा में ऐसा नहीं होता है, सी, सी प्लस प्लस वगैरह में होती है, तो इसमें इसलिए एरर आ रही है। तो ये है कहानी हमारी। अब क्योंकि टेल recursion जो है वो गो टू में चेंज हो जाता है, जो कि बेटर है, जो कि बेटर है recursion से, तो बेसिकली मैं बोल सकता हूँ टेल recursion जो है ना वो एक तरह से इटरेटिव है, मान लिया इटरेटिव है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है भाई tail recursion is better than non tail recursion. तो एक प्रोग्राम करते हैं, उसमें एक नॉन टेल रिकर्सिव प्रोग्राम को टेल रिकर्सिव प्रोग्राम में कन्वर्ट करेंगे। ये है भाई फैक्टोरियल का। फैक्टोरियल में ये लिखा हुआ है, देखो ये लग रहा होगा कि आपको कि ये क्या है, ये एक हमारा टेल Recursion है, लेकिन नहीं। लास्ट स्टेटमेंट जो है वो प्योरली रिकर्सिव होना चाहिए, ठीक है। इसमें एन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये टेल Recursion नहीं है। अब मेरे को इसको टेल Recursion में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे देखिए, यहाँ पे लिख देता हूँ फैक्टोरियल नॉन टेल। तो भाई फंक्शन लिखने जा रहे हैं, उसमें मैं इसको टेल Recursion में कन्वर्ट करूँगा, कैसे करूँगा, तो हम एक हेल्पर फंक्शन ले लेंगे, हेल्पर फंक्शन उसकी मदद से करेंगे। क्यों ले रहे हैं बताऊंगा अभी। ये हमारा हो गया क्वेश्चन। तो बेसिकली मैंने क्या किया, ये जो एन बाहर लिखा था मैंने इसको अंदर ले गया, एन बाहर रखा था वो मैं इसको अंदर ले गया। कैसे ले गया, एक हेल्पर फंक्शन की मदद से, जिसमें मैंने फर्स्ट जो पैरामीटर है वो तो खुद एन दे दिया, दूसरा जो एलिमेंट है उसको मैंने रिजल्ट कह दिया, भाई ये आंसर होगा हमारा, ठीक है भाई। तो हेल्पर क्या कर रहा है, हेल्पर भी यही कर रहा है कि अगर n is equal to zero है तो जो फाइनल आंसर होगा हमारा नेक्स्ट वाला जो पैरामीटर है उसको रिटर्न करा दो, नहीं तो हेल्पर फंक्शन कॉल कराओ एन माइनस वन के लिए और हर बार आंसर को मल्टीप्लाई कर दो एन में। ये एंड ये सेम ही लिखा हुआ है बेसिकली। हमने क्या किया है, हमने हेल्पर की मदद से इसको नॉन टेल को टेल में कन्वर्ट कर दिया है, जो एन इंटू बाहर लिखा हुआ था और हमने ये अंदर लिख दिया है। अब क्योंकि यहाँ पे हम सेकंड पैरामीटर में आंसर स्टोर कर रहे हैं, तो जब n is equal to zero होगा तो हमने यहाँ पे आंसर रिटर्न कराया, इन कंपैरिजन टू दिस यहाँ पे हमने वन रिटर्न कराया था। तो यह है भाई हम अपना recursion, tail non tail recursion दिखने में कैसा होती है वो सब हमने देख लिया है। नेक्स्ट वीडियो से हम Recursion के कुछ सवाल देखेंगे, कुछ प्रोग्राम देखेंगे, ठीक है भाई। कहानी समाप्त हो गई है, वीडियो समाप्त हो गई है।